आज हम बहुत आसान से चाट की रेसिपी शेयर करेंगे यह हमने आदा पाव मैक्रोनी लिए जो हमने बॉइल कर लिए आदा पाव ही चने बल्के एक पाव चने एक पाव आलू इबन गोबी एक कप के करीब एक अदर टेमाटर बीज निकाल कर एक अदर बारी कटीवी प्यास और एक यह बारी कटावा घीरा और जो हमने इमली की चटनी बना कर रखती थी तक्रिमें चार टेबली स्पून डालूंगे से में इसकी रस्पी मैंने लगाई भी है पेज पर भी और यूट्यूब पर भी है एक टेबली स्पून चाथ मसाला जो मैंने बना कर रखावा है इसके भी रस्पी दीवी है मैंने और आदा कपके करीब यह मीठी चटनी है जो मैंने बनाई वी है अब हम सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगें नमक मैंने टाल द भी मैकरणी में नमक में वी तो होता है यह नमक और चनों में ढहना है अगर आपको कम लगता तो आपने आगे भी टाल सकते हैं मैंने इसमें नमक नहीं डाला और यह मैंने पॉदीना डाला है आदी गड़ी पॉदीने किती बारी कटावा और यह कितनी मज़दार से चाठ तयार है आप लोग भी जरूर ट्राइ कीजेगा बहुत असान और जटपट बनने वाली चाठ है अपनी मरजी से और चीज़े भी एड़ कर सकते हैं इसमें आप इंशालला फिर नेक्स डेसिपी के साथ मिलेंगे अपना बहुत जादा ख्यार लगएगा अल्लाहाफिज